दोस्तो अभिनेतरी साई पलवी का नाम सुनते ही मन में साउथ फिल्म इंडॉस्ट्री में तेजी से उभरती हुई अभिनेतरी की छवी आ जाती है जो अपने फिल्मी करियर में काफी तेजी से आगे बढ़ती जा रही है जहां एक तरफ ये अपना नाम साउथ की टॉप अभिनेतरियों में शुमार कर चुकी है तो वही अपने सादगी भरे अंदास के साथ साथ अपने अच्छे नेचर से भी दर्शकों को मुरीद कर चुकी है तभी तो आज इनके चाहने वालों की कोई कमी नहीं है गिन क्या आपने कभी सोचा है कि पर्दे पर मासूम सी दिखने वाली अभिनेतरी साई पल्लवी के दिल में किसी शक्स के लिए नफरत भी हो सकती है नहीं सोचा तो अब सोच लीजिए क्योंकि यहीं सच है कि आपकी एक खुपसूरत अदाकारा अपने जीवन में एक शक्स से बे इंतिहान अफरत करती है इतनी कि वो उनकी शकल तक देखना नहीं चाहती खरकार कौन है वो शक्स और ऐसा क्या कर दिया उसने साइम पल्लवी के साथ कि उनके दिल में उस शक्स के लिए इतनी कड़वा हट भर गई है अगर आप भी जानना चाहते हैं तो हमारे साथ इस वीडियो के अंतक बने रहें साथ ही इस दमदार एक्टरिस के लिए एक लाइक तो बनता है साउथ फिल्म इंडॉस्ट्री में तेजी से सफलता हासल करने वाली अभिनेतरी साइम पल्लवी ने अब तक जितनी भी फिल्मों में काम किया है उन सभी फिल्मों में अच्छे किर्दार को पॉफेक्शन के साथ निभा कर सभी का दिल जीता है इनफेक्ट जहां ये अपनी फिल्मों में अपनी किर्दार को बहतर तरीके से परदे पर उतारने के लिए मशूर रही है तो वही इनका नेचर भी कुछ कम नहीं था लोगों को काफी अच्छे से प्रभावित करता था चाहे वो इनके क्रू मेंबर्स हो या फिर इनके नेबर्स भी इनके अच्छे बिहेविर के लिए इनकी काफी रिस्पेक्ट करते थे और बाकई अभिनेतरी इसके काबिल भी तो हैं जो सभी के साथ अच्छे से पेश आती हैं लेकिन हैरत की बात तो ये है कि सभी के साथ अच्छे से पेश आने वाली अभिनेत्री साई के दिल में एक शक्स के लिए इतनी कड़वाहट है कि वो उसकी शकल तक देखना नहीं चाहती हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि साई पल्लवी के दिल में जिस शक्स के लिए कड़वाहट इतनी जादा भरी है वो कोई और नहीं बलकि साउथ इंडॉस्ट्री के टैलेंटड अभिनेता नानी हैं। इसे फिल्म में काम करने के दारान ही दोनों के बीच एक शौट को लेकर लड़ाई हो गई थी। गुस्सा आया कि उन्होंने बिना सोची समझे उन्हें एक फ्लॉप अक्टर तक कह दिया। साथी साथ उन्हें काफी खरी खोटी भी सुनाई। अपने बारे में इतने अनाब शनाब बाते सुनकर नानी ने भी उन्हें इतना कुछ बोल डाला कि दोनों के बीच काफी छड़प हो गई। जिसे फिल्म के मेकर्स ने ही सिल जाया। तब ही से ये दोनों एक दूसरे से काफी नफरत करते हैं और एक दूसरे की शकल तक देखना नहीं चाहते। तो दोस्तों आपको क्या लगता है कि दोनों को अपने सारे गिले शिक्वे भुला कर दोस्त बन जाना चाहिए या नहीं आप हमें कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं साथी साउथ इंडोस्ट्री से जुड़ी ऐसी मसालेदार खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना हुए